Indian TV News, देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेटवर् सरकार ने बच्चों की पढ़ाय को जारी रखने के ख्याल से विशेश कारेकरम लागू किया है जिसके तहत electronic device अनुपलब्धता यानि की जिन बच्चों के पास mobile, tablet या फिर laptop पर computer नहीं है ऐसे में एक से पांच भी कक्षात में पढ़ने वाले बच्चों के घरगर जाकर पढ़ाय को जारी रखने का जिम्मा टीचर्स पर है ऐसे में एकाज शिक्षक को छोड़कर बागी शिक्षकों के लिए सरकार का यह निर्देश कोई माइने ने रखता मगर रानी दो पंचयात के अंतरगत बेगम सराय गाओं दलित महुले में स्थित फ्रात्मी विद्यालय बेगम सराय अनुसुच जाती की शिक्षिका संध्या कुमारी अपने करतेवे निस्ठा की बदोलत जहां शिक्षक समुदाय के लिए मिशाल पेस कर रही हैं वहीं शि अनुसुचित महुले के ग्रामेंड अभीभावक और बच्चे बताते हैं कि बिना किसी भेदवाव के मेरम हम लोगों के गरों में आकर बच्चों के हाल चाल के साथ साथ अभीभावकों से भी मुलाकार करती है साथी पाठेकरम संबंदित सवाल जवाब और संसेव बढ़नन कर बच्चों को समझाती हैं पाठेकरम से होमवर्ग भी देती हैं संध्योकमारी हर दिन किसी ने किसी बच्चे के घर पठन पाठन में मशगूल दिखती हैं अभीभावक कहते हैं कि पढ़ाई लिखाई के साथ साथ सिक्षिकाय बच्चों के बीच लगाव इतना ज्यादा है कि बच्चे अपना कोपी किताब निकाल कर मैडम के हानने का इंतजाब करते हैं विद्याला की प्रचारिया संध्याकुमारी कहती है कि शिक्षक नौकरी महज एक जीवी को पारजन का साधन मात नहीं है बलकि वह साधना है जिसमें समाज के नव निर्वान की बन्याद रखी जाती है शिक्षकों को बच्चों के बीट सिर्फ पूरी नहीं करनी चाहिए बलकि उनके बीच सुकून महसूस करना चाहिए आईए दिखाते हैं आपको अंधेरे से उजाले की गोर ले जाती नोनी हालों की ये उजवल संध्या कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रॉन के चलते सभी सरकारी विद्याले बंद कर दिये गए और पठन पाठा नस्थागित है सुच्छकों के लिए विद्याले खुला हुआ शुच्छक रोज आवागवन करेंगे लेकिन भच्चे नहीं होगे तो ऐसी परिस्थिती में हम सुच्छकों का दाइत्यों बंता है कि कुछ करे बच्चों करें और सरकार का विया देश है कि जिन बच्चों के पास कोई इलेक्रोनिक साधन उपलब नहीं है उनको घर पे जाके हम रोजशाहित करें प्रेरीट करें ताकि बच्चे पठन पाठन करें इसी उद्देश से मैं अपने दलिट शेत्र के इसे ही बच्चे हैं उनको भर पे जाके मोटिवेट करती हूँ और प्रेरीट करती हूँ ताकि वो कुछ सीखें और परहें अपका नौँ देश प्रदेश की हर छोटी बड़ी खबर और हर खबर से अपडेट रहने के लिए जुड़े रहें इंडियन टीवी न्यूज के साथ नमस्कार